नमस्कार, आप देख रहे हैं KaalChakra. मैं आपके साथ पूजा राठौर शर्मा और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ Pandit Suresh Pandey जी। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
नाखून बताएंगे आपकी सेहत का हाल, नाखून बताएंगे आपकी सफलता का राज, नाखून बताएंगे आपके भविष्य की बात। आज ही अपने नाखूनों पर करें गौर और जानें अपना कल, आज और कल KaalChakra में।
जी हाँ, यही नाखून ना केवल आपके हाथों की सुंदरता को बढ़ाते हैं, बल्कि ये आपकी पर्सनालिटी और भविष्य के बारे में भी बहुत कुछ बताते हैं। ये आने वाले समय में होने वाली घटनाओं का भी संकेत देते हैं। इसीलिए नाखूनों की बनावट को देखकर ये जाना जा सकता है कि भविष्य में कौन सी बीमारी हमें प्रभावित कर सकती है, हमारी किस्मत कब किस ओर बड़ी करवट ले सकती है और कौन से हैं वो राज जो हमें नाखून देखकर पता चल सकते हैं। यही आज KaalChakra में पंडित जी आपको बताने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप हमसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमें फोन कर सकते हैं। हमारा नंबर नोट कीजिए zero one two zero six six five two four double one. तो चलिए आज के दिलचस्प चर्चा को हम शुरू करते हैं, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं नाखूनों की। कैसे नाखूनों से आपकी किस्मत जुड़ी हुई है, कौन से राज नाखूनों के आकार को देखकर पता किए जा सकते हैं, आज इसी बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो सबसे पहले आइए पंडित जी से जान लेते हैं कि नाखूनों की बनावट से आखिर कैसे पता चलता है इंसान के व्यक्तित्व और उसकी सेहत के बारे में। चलिए पंडित जी बताइए, नाखून कैसे हमारे चरित्र, हमारे व्यक्तित्व के बारे में बता सकते हैं?
देखो, ऐसा है पूजा, हमारे यहाँ सामुद्रिक शास्त्र स्वामी कार्तिकेय ने लिखा, जो शिवजी के पुत्र थे, जिससे मनुष्य के शुभाशुभ का पूरा पूरा अनुमान लगाया जा सकता था।
जी। जी।
इससे देवताओं में बहुत खलबली हुई कि जब मनुष्य अपने सारे भूत भविष्य वर्तमान को जान जाएगा तो वो दैव के अधीन क्यों रहेगा।
जी। हम्म।
तो इस बात पर देवताओं में जो मंत्रणा हुई, उसके परिणाम स्वरूप स्वामी कार्तिकेय ने अपने उस शास्त्र को समुद्र में विसर्जित कर दिया और समुद्र से कुछ प्रतियां प्राप्त करके उस समय के ऋषि मुनियों ने जो एक रचना की सामुद्रिक शास्त्र की, वही आज हमें सामुद्रिक शास्त्र के रूप में मिलता है।
जी।
समुद्र, सामुद्रिक शास्त्र उसका नाम इसलिए पड़ा कि उन कागजों को समुद्र से संग्रहित किया गया था।
जी।
अब उसमें शरीर की रचना, चेहरे की रचना, आँखों की रचना, नाक की रचना, होठ की रचना, तिल, मस्सा, हाथ की लंबाई, उंगलियों की संरचना, हथेली की संरचना, हथेली में रेखाओं की संरचना, माथे की रेखाओं की संरचना, पैर के तलवे में रेखाओं की रचना, पैर के अंगुलियों की रचना, इन सब चीज़ों पर एक विस्तृत विवेचन प्रस्तुत किया गया है।
हम्म। जी।
समझ रही हो?
हाँ।
और उसमें ये सामुद्रिक शास्त्र को पढ़ करके किसी व्यक्ति को देख करके आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि ये व्यक्ति भाग्यशाली है कि दुर्भाग्यशाली है, ये व्यक्ति बुद्धिमान है कि निर्बुद्धि है, ये व्यक्ति दयालु है कि हत्यारा है।
जी।
ये केवल आप देख करके पता कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए किसी के हाथ का अंगूठा अगर ये ऐसे दबाने के बाद एकदम पीछे की तरफ यू के आकार में मुड़ जाए तो वो व्यक्ति बहुत इमोशनल और दयालु होगा, वो कभी चींटी को भी नहीं मार सकता है।
जी।
लेकिन जिसका ये अंगूठा जरा सा भी पीछे की तरफ ना मुड़े वो बहुत मस्तिष्क प्रधान व्यक्ति होगा, वो किसी इमोशन में कभी नहीं आएगा। और जिसका ये अंगूठे का जो तीसरा पुरुआ है, ऊपर वाला हिस्सा, ये अगर बहुत छोटा सा चिपिट हो तो ऐसा व्यक्ति हत्यारा होता है, ऐसा व्यक्ति बहुत बड़ा अपराधी होता है।
अच्छा।
ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि सामुद्रिक शास्त्र से जीवन के हर गंभीर रहस्यों से पर्दा उठाया जा सकता है। उसी का एक पार्ट है नाखून, जिस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं।
जी।
तो कहने का मतलब यह है कि नाखून की बनावट जो होती है, वृत्ताकार भी होती है, आयताकार भी होती है, वर्तुलाकार भी होती है। तो जिन लोगों के नाखून लंबे होते हैं, ऐसे लोगों का स्वभाव कैसा होता है, साथ ही लंबे नाखून वाले लोगों को किन बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। देखिए, एक तो होता है मध्यम नाखून और एक होता है कुछ आंखों में चुभने वाला ज़्यादा लंबा नाखून। तो इसके बारे में जरा हम जानते हैं। जिन लोगों के नाखून थोड़ा ज़्यादा लंबे होते हैं, ऐसे लोग सौम्य स्वभाव के व्यक्ति होते हैं, ऐसे लोग बहुत भावुक होते हैं और कल्पनाशील होते हैं। ऐसे लोगों को हमने संगीत करते हुए, शेरो शायरी करते हुए, गीत लिखते हुए, कहानियाँ लिखते हुए और इमोशन में बहते हुए देखा है।
इन लोगों को आसपास की चीज़ें बहुत जल्दी प्रभावित करती हैं, जिस वजह से लोग इन्हें आसानी से धोखा भी दे देते हैं। इन लोगों के विचार बहुत अलग होते हैं और इन लोगों के विचार दूसरों के साथ बहुत कम मिलते हैं। लेकिन नाखून अगर ज़रूरत से ज़्यादा लंबे हो जाएं और पतले हो जाएं, लंबाई होना ठीक है लेकिन उस हिसाब से चौड़ाई भी हो, लेकिन अगर चौड़ाई पतली हो और लंबाई अधिक हो तो आप समझ लीजिएगा कि इस आदमी को लंग्स की बीमारी है, फेफड़ों की बीमारी है, और अगर नहीं है तो फेफड़ों की बीमारी होगी। नाखून अगर बढ़कर उंगली की ओर झुका हो, मतलब आगे की तरफ झुका हो, तो समझिए कि आपको छाती और फेफड़े से जुड़ी बीमारी हो सकती है। जिन लोगों के नाखून लंबे और बाहर की ओर उभरे हुए होते हैं, मतलब पीछे की तरफ उभरे हुए होते हैं, ऐसे लोगों को किडनी से जुड़ी बीमारी हो सकती है। ऐसे लोगों की किडनी प्रभावित हो सकती है। कम उम्र में ही ऐसे लोगों की क्रिएटिनिन बढ़ने लगती है। ऐसे लोगों में, ऐसे लोगों के शरीर में विटामिन ए और प्रोटीन दोनों की कमी रहती है। तो इसलिए अच्छे नाखून तो उसे माने जाते हैं जो ना बहुत लंबे हों ना बहुत छोटे हों, जो मध्यम आकार के हों, जिनकी लंबाई और चौड़ाई में समानुपात हो, वो नाखून अच्छे और श्रेष्ठ व्यक्तियों के माने जाते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
तो आज बहुत महत्वपूर्ण हम चर्चा कर रहे हैं नाखूनों को लेकर, आगे इसके बारे में और भी चर्चा करेंगे। फिलहाल एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, कमल हैं भीलवाड़ा राजस्थान से। कमल जी सवाल पूछिए।
जी पंडित जी प्रणाम।
सुखी रहिए।
पंडित जी मेरे को मेरे बेटे के बारे में मेरे भाई की बड़ी बेटी के बड़े भाई की बेटी के बारे में पूछना है। मेरे बेटे की जन्म तारीख है 20 नवंबर 2010, दिन शनिवार रात को 12 बजे का। ये पढ़ने में अच्छा रहे और इसको आगे जाके क्या सब्जेक्ट लेना चाहिए इसके बारे में बताइए। और मेरी बड़े भाई की बहन बेटी के बारे में बताइए, उसकी 98 जनवरी का जन्म है और उसकी सरकारी नौकरी के बारे में और उसका विवाह, उसकी शादी अच्छे घर में हो, इसके लिए कोई उपाय बताइए।
देखो, तुमने अपने बेटे के बारे में जो पूछा है तो उसके बारे में तो बता रहा हूँ कि पंचम भाव का स्वामी तुम्हारे शुक्र है, उससे पंचम भाव का स्वामी शनि है, शुक्र शनि आमने सामने है। तुझे, तुम्हें अपने बेटे को इंजीनियरिंग की पढ़ाई करानी चाहिए, इसे इंजीनियरिंग की पढ़ाई करानी चाहिए। अभी तो ये तेरह साल का है, इंजीनियरिंग की पढ़ाई अगर कराओगे तो ये बहुत अच्छा जीवन में अपने करेगा और इसका फ्यूचर भी अच्छा होगा। तकनीकी दिमाग है इसका, इसका टेक्निकल पढ़ाई में ज़्यादा मन लगेगा। तुमने अपने बड़े भाई के बेटी के बारे में जो प्रश्न पूछा है उसका स्वामी सूर्य है और उससे सप्तम भाव में शनि का घर है। शनि और सूर्य की स्थिति इस समय जो बन रही है षडाष्टक योग की बन रही है। अभी इसके विवाह में भी विलंब बना हुआ है और सरकारी नौकरी का भी योग जल्दी दिखाई नहीं दे रहा है। जय मां विंध्यवासिनी।
इस बीच एक और KaalChakra दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, गुरुग्राम से हैं चरण सिंह जी। सवाल पूछिए चरण सिंह जी।
नमस्कार गुरुजी, मैं मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाहता हूँ।
हाँ नमस्कार, जोर से बोलिए।
नाम साक्षी और उनतीस नौ नाइन्टी वन की है।
जी।
उसके करियर और शादी के बारे में जानना चाह रहा हूँ।
चलिए चरण सिंह जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके पुत्री के भाव का स्वामी चंद्रमा, उससे दसम भाव का स्वामी मंगल, चंद्र मंगल की परस्पर सप्तम स्थिति है। आ, बेटी का अभी करियर में बहुत स्ट्रगल चल रहा है, अभी ठीक से इसका कोई काम सेट नहीं हो पा रहा है, लेकिन मुझे विश्वास है कि आगामी दिसंबर तक इसका करियर काफ़ी हद तक सेट हो जाएगा। जहाँ तक विवाह का प्रश्न है तो सूर्य और शनि दोनों ग्रहों की स्थिति षडाष्टक योग की है और अगर देखा जाए तो चंद्र शनि को देखा जाए तो भी छठवां और आठवां संबंध बनता है। विवाह में आपको ज़्यादा प्रयास करने पड़ेंगे और विवाह के लिए थोड़ा सा अभी इंतज़ार करना पड़ेगा। जहाँ तक मेरा अनुमान है कि जनवरी 2025 के आसपास तक इसका विवाह होने की संभावना बनी हुई है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं नाखूनों को लेकर। तो अगर आपके नाखून छोटे हैं और चौड़े हैं तो ऐसे नाखून वाले लोगों की सेहत और किस्मत कैसी रहती है, चलिए अब इस बारे में पंडित जी से जानते हैं। पंडित जी बताइए, चौड़े और छोटे नाखूनों वालों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
अगर एक लाइन में कहना चाहूँ तो ये कहूँगा कि ऐसे लोग बहुत हार्ड वर्कर होते हैं। जिन लोगों के नाखून छोटे होते हैं लेकिन नाखून की चौड़ाई बहुत होती है, ऐसे लोगों के गले में सूजन की तकलीफ का सामना करना पड़ता है और ऐसे लोग थायराइड के पेशेंट भी होते हैं। ऐसे लोगों को श्वास से जुड़ी बीमारी भी होती है बोलते समय आवाज़ का टूटना, आवाज़ का साफ न आना, ऐसी भी समस्याएं होती हैं। जिन लोगों के नाखून छोटे होते हैं लेकिन उनका आकार वर्गाकार होता है, मतलब गोलाई लिए हुए होते हैं, ऐसे लोगों को दिल की बीमारी हो सकती है, ऐसे लोगों को हृदय से संबंधित रोग हो सकता है। लेकिन अगर नाखून छोटे और चौड़े हैं और उंगली से बिल्कुल चिपके हुए हैं, बाहर की तरफ नहीं निकल रहे हैं, तो ऐसे लोग बड़े परिश्रमी और बड़े मेहनती होते हैं। लेकिन बड़ी मेहनत और बड़े परिश्रम के बाद भी जीवन में भाग्य इनका बहुत साथ नहीं देता है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए इस बीच एक और KaalChakra दर्शक हमारे साथ जुड़ गई हैं, मंजू हैं छपरा से। मंजू जी सवाल पूछिए।
प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहो मंजू।
पंडित जी, मैं उन्नीस सौ पचासी से मतलब जहाँ खड़ी हूँ वहीं पर आज तक खड़ी हूँ। मेरा जन्म है उन्नीस सौ बहत्तर शाम को चार बजे, सवा चार बजे तक, और सात जून का जन्म है मेरा। पंडित जी मतलब पचासी में मेरी माँ मर गई है, उसके बाद से मतलब मैं तकलीफ में ही हूँ। उसके बाद शादी मेरा हो गया है उन्नीस सौ नवासी में, मतलब सास ससुर का भी ऐसा अच्छा व्यवहार नहीं रहा। आज बच्चे भी वैसा ही व्यवहार करते हैं, जब जिसको जरूरत पड़ता है मेरा इस्तेमाल करता है, उसके बाद हमें छोड़ देता है। और मैं क्या अपने मुख्य उत्तर दिशा, दिशा का मेरा घर है, क्या मैं अपना घर के आगे पीछे पंचमुखी हनुमान जी का तस्वीर लगा सकती हूँ? और मेरा बेटा है जिसका जन्म है उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे रात को बारह बजे, क्या म्यूजिक से बीएड कर रहा है, क्या उसके सरकारी नौकरी लग सकती है?
मंजू जी, ऐसा है कि आपने जो प्रश्न किया है तो मैं आपको बताऊं कि आपका द्वितीयेश और सप्तमेश जो है शनि और बुध हैं, इन दोनों का बृहस्पति के साथ इत्तेसाल है। आप भले कह रही हैं कि आप पचासी से एक ही जगह पे खड़ी हैं, लेकिन मुझे जो दिखाई दे रहा है इसके आधार पर मुझे आपका भविष्य ठीक दिखाई दे रहा है। ये तो परिवार है, ऊपर नीचे परिस्थितियां होती रहती हैं, लेकिन कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो आपका आने वाला समय मुझे अच्छा दिखाई दे रहा है। आगे हरी इच्छा प्रभु जाने, लेकिन जो मेरी ज्योतिष कह रही है उसके आधार पर आपका आने वाला समय हमें अच्छा दिखाई दे रहा है। जहाँ तक आपने अपने बेटे के बारे में प्रश्न पूछा है तो उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा, पंचम भाव का स्वामी आपके चंद्रमा से बुध है और उसके आजीविका भाव का स्वामी बृहस्पति है। बुध और बृहस्पति की स्नेहा दृष्टि से इत्तेसाल है, लेकिन मंगल मड़ऊ योग कर रहा है। बेटे को अच्छी नौकरी तो मिल जाएगी, इसमें संदेह नहीं है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता है दावे के साथ कि सरकारी नौकरी ही मिलेगी। हो सकता है सरकारी नौकरी ना मिले, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में भी ये अच्छा करेगा और अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह करेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए इस बीच एक और KaalChakra दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं झारखंड रांची से। आप अपना सवाल पूछिए और सबसे पहले अपना नाम बताइए।
हाँ, झुमा नाम है मेरा।
क्या नाम है?
झुमा झुमा।
झूमा?
हाँ।
अच्छा,
दो प्रश्न है पंडित जी। दो दो प्रश्न है।
पूछिए,
हाँ, कोटि कोटि प्रणाम पहले आपको, और हमको आशीर्वाद दीजिए सदा सुहागन रहने का।
सुखी रहिए।
और पंडित जी मेरा हस्बैंड के बारे में पूछ रहे हैं, जो 51 उनका जन्म मतलब उम्र है और नाम है नंदलाल।
हम्म हम्म
उनका काम नहीं बनता है, छः महीना पाँच महीना होता है या बैठ जाता है।
हम्म
आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो जाता है।
हम्म।
और हमारा बेटा के लिए उन्नीस सौ निन्यानबे फोर नाइन फोर नाइन उन्नीस सौ निन्यानबे जन्म शनिवार, अर्णब नाम है। और उनका भविष्य बारे और सरकारी नौकरी होगा कि नहीं, उसका भविष्य कब उज्जवल होगा।
देखिए, आपके पति के बारे में तो ये बता दूं कि अब उनकी उम्र हो गई तिरसठ साल की, और तिरसठ साल की उम्र रिटायरमेंट की होती है। और तिरसठ साल की उम्र में अगर आप सोचें कि वो नए करियर की शुरुआत करके और कुछ बड़ा तीर चला दें, तो ये बात तो अब काफ़ी कठिन लग रही है। आपके प्रश्न के हिसाब से झूमा जी जो लग रहा है, आपके पति भाव का स्वामी बुध है जो मंगल और शुक्र के साथ शनि की दृष्टि में है। अब आपके पति का काम ऐसे ही थोड़ा सा ऊपर नीचे चलेगा, कोई बहुत चमत्कार की उम्मीद नहीं की जा सकती है। जहाँ तक आपने अपने बेटे के बारे में प्रश्न पूछा है तो उसके बारे में मैं कह सकता हूँ कि बुध और बृहस्पति का इत्तेसाल हो रहा है। आपके बेटे को अच्छी आजीविका का साधन मिलेगा और वो अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से निर्वाह करेगा। लेकिन आपको चाहिए कि आप शुक्रवार के दिन वैभव लक्ष्मी का व्रत करें और कम से कम ग्यारह या सोलह शुक्रवार वैभव लक्ष्मी का व्रत करें, वैभव लक्ष्मी व्रत कथा की किताब पढ़ें और जिस तरह से उसमें पूजा करने का विधान लिखा गया है उसी तरह से आप वैभव लक्ष्मी का व्रत करें। पूरे दिन व्रत करें। शुक्रवार को शाम को चार पाँच बजे एक थाली में श्रीयंत्र रख करके लक्ष्मी का चित्र लगा करके और उनकी विधिवत पूजा करें और सोलह शुक्रवार होने के बाद सात सुहागन स्त्रियों को भोजन करा के उन्हें श्रृंगार की सामग्री दें। इससे आपके घर का दरिद्र मिटेगा और आपके घर में संपन्नता आएगी। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब नाखूनों को लेकर ही हम चर्चा आगे बढ़ा रहे हैं और बात करने वाले हैं उन लोगों की जिनके नाखून तिकोने आकार के होते हैं। ऐसे लोगों का स्वभाव कैसा होता है, साथ ही ऐसे लोगों को आने वाले कल में आखिर कौन सी बीमारी सता सकती है, चलिए जानते हैं। पंडित जी बताइए, तिकोने आकार वाले नाखूनों के लिए क्या कहेंगे?
इस तरह के नाखून के लोग बहुत कम पाए जाते हैं। ऐसे लोगों का नाखून नीचे से बहुत पतला शुरू होता है और ऊपर जाकर के उसकी चौड़ाई हो जाती है। जैसे त्रिकोण होता है उसी तरह से त्रिकोण के आकार का ऐसे लोगों का नाखून होता है। ये नाखून बहुत कम लोगों के अंदर पाए जाते हैं। ऐसे लोग संवेदनशील और बहुत बड़ी प्रतिभा के धनी होते हैं। इनके काम में क्रिएटिविटी दिखती है। ये लोग छोटी-छोटी बातों पर भी ध्यान देते हैं जिन्हें अक्सर लोग अनदेखा कर जाते हैं। ये लोग कभी भी गलत नहीं देख सकते हैं और ना ही गलत बात बर्दाश्त करते हैं। ऐसे लोग सभी काम अपने ढंग से करते हैं। इन लोगों में स्टेमिना की कमी होती है। कोई भी काम करते हुए जल्दी थक जाते हैं। अपना और दूसरों का काम करने की वजह से इनको मानसिक परेशानियों का भी सामना करना पड़ता है। लेकिन त्रिकोण के आकार का नाखून व्यक्ति के व्यक्तित्व में चार चांद लगाता है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए इस बीच हमारे साथ KaalChakra दर्शक जुड़ गई हैं, वैशाली हैं दिल्ली से। आ, सवाल पूछिए वैशाली जी।
जय माँ विंध्यवासिनी पंडित जी।
खुश रहो वैशाली।
हाँ पंडित जी, मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाहती हूँ। वो 2021 में विदेश में गया था एमबीए करने के लिए। पंडित जी उसकी एमबीए तो हो चुकी है और एमबीए हुए भी उसको आठ महीने हो गए हैं। उसने मैं एम, और उसकी अभी तक एमबीए से रिलेटेड नौकरी नहीं लगी, अभी वो कहीं ओवर टाइम कर रहा है। तो पंडित जी उसकी अच्छी नौकरी कब तक लगेगी और वो वहां पर वो अच्छे से सेट हो जाएगा और उसका आने वाला भविष्य कैसा है पंडित जी?
देखो वैशाली, ऐसा है कि तुम्हारे पुत्र भाव का स्वामी बुध है, उसे सप्तम और द्वितीय भाव के स्वामी शुक्र और बृहस्पति हैं। शुक्र और बृहस्पति का पंचम नवम मिथ्यासाल इस बात का संकेत कर रहा है कि 30 अक्टूबर 2023 के बाद और दिसंबर 2023 के अंदर तुम्हारे बेटे को योग्यता के अनुसार नौकरी मिल जाएगी और उसका भविष्य ठीक शुरू हो जाएगा। अभी 30 अक्टूबर तक स्ट्रगल है। 30 अक्टूबर के बाद नवंबर और दिसंबर के महीने में इसको निश्चित रूप से बहुत अच्छा चांस मिलने वाला है, जो इसके भविष्य के लिए अच्छा होगा। आपको चाहिए कि इसका भाग्य अच्छा साथ दे, इसके लिए आप बृहस्पतिवार के दिन केले के पेड़ में जल एवं हल्दी डालें और भीगी हुई चने की दाल और गुड़ केले के पेड़ के नीचे रखें, उसका प्रसाद चढ़ाएं और बाद में उस प्रसाद को किसी गाय को खिला दें। 16 बृहस्पतिवार ये उपाय करिए, देखिए बेटे का भाग्योदय कैसे होता है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की, लेकिन इस बीच एक कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, अनीता हैं उज्जैन से। पूछिए अनीता जी सवाल।
प्रणाम प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सुखी रहो अनीता।
पंडित जी, मुझे मेरे बच्चों के बारे में पूछना और मेरी मम्मी के बारे में। मेरी लड़की है, उसका जन्म है 2004 का और आठ छः अक्टूबर रात्रि का 9:10 का।
क्या जानना चाहती हो?
और मेरे लड़के का जन्म है दो हजार सात छः छः दिसंबर दो चालीस का जन्म है रात्रि का। वो बच्चा बहुत जिद्दी है मेरा, और लड़की और लड़के का भविष्य कैसा रहेगा। और तीसरा, मेरी मम्मी की तबीयत ठीक नहीं है, तीन साल से उनको दिमागी तकलीफ है।
देखो ऐसा है, जहाँ तक तुम्हारे बेटे के भविष्य का प्रश्न है तो उसके बारे में तो मैं अनीता यही कहना चाहूँगा कि मंगल और सूर्य दोनों की स्थिति द्वितीय द्वादश है। बेटे को काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ेगा अपने करियर में सफलता पाने के लिए, काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी और इसको अभी मेहनत करनी चाहिए। बेटी का भविष्य ठीक है, वो अपने समय के हिसाब से सब कुछ कर लेगी, लेकिन जहाँ तक आपके मम्मी के प्रश्न है सेहत का, तो केतु आपके मम्मी के चतुर्थ भाव में बैठे हुए हैं, जो नस संबंधी और दिमाग से संबंधित बीमारी देते हैं और इनको मतलब कि एक प्रकार का एल्जाइमर जिसको कहते हैं, भूलने की बीमारी और नसों की बीमारी, ये सब चीज़ें हो रही हैं। आप अपने मम्मी से 7 तरह के अनाज एक एक किलो और एक कंबल किसी भिखारी को शनिवार के दिन दान करवाइए, उससे आपके मम्मी को कुछ राहत मिलेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
आइए, क्योंकि आज हम चर्चा कर रहे हैं नाखूनों को लेकर, तो इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए अब पंडित जी से जानते हैं कि जिन लोगों के चौकोर नाखून होते हैं, अब ऐसे लोग किस नेचर के होते हैं और इन्हें आने वाले भविष्य में किन बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। बताइए पंडित जी।
चौकोर का मतलब हुआ वर्गाकार नाखून, जिसकी लंबाई और चौड़ाई सेम हो। जिन लोगों के चौकोर नाखून होते हैं, ऐसे लोग बेहद गंभीर और कठोर होते हैं। जो काम एक बार ठान लेते हैं उसे पूरा करके ही रहते हैं। ये लोग साहसी और दिलेर होते हैं। ज़्यादा गंभीर व्यक्तित्व होने की वजह से इनके दोस्त उंगलियों पे गिने हुए होते हैं। ऐसे लोगों को आंखों की समस्या झेलनी पड़ती है, जिस वजह से छोटी उम्र में ही इनको चश्मा लग जाता है। चौकोर नाखून वाले लोगों की हड्डियों की समस्या भी परेशानी का कारण बनती है। जो लोग अपने नाखून की सफाई पर ध्यान नहीं देते हैं, ऐसे व्यक्ति बार-बार बीमार पड़ते हैं। साथ ही घर में दरिद्रता का भी वास हो जाता है। इसलिए मैं अपने सभी दर्शकों से कहना चाहूँगा कि सप्ताह में एक दिन बुधवार, शुक्रवार या रविवार को आप सभी को अपने नाखून काटने चाहिए। नाखून कभी भी बढ़ाकर नहीं रखना चाहिए। और ये बात अलग है कि इसका अपवाद है, लड़कियां कुछ नाखून रखती हैं फैशन के लिए, तो वो उसकी साफ सफाई भी करती हैं, उसकी देखभाल भी करती हैं। अगर आप भी देखभाल कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप उसकी गंदगी रोज़ नहीं साफ कर सकते हैं, उसकी देखभाल नहीं कर सकते हैं, तो नाखून को सप्ताह में एक बार ज़रूर काट देना चाहिए। और मंगलवार और शनिवार को कभी भूल करके भी नाखून ना काटें। मंगलवार और शनिवार को नाखून काटने से नाना प्रकार की बीमारियां शरीर में जन्म ले लेती हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए, इस बीच हमारे साथ KaalChakra दर्शक जुड़ गए हैं। सूरज हैं फरीदाबाद से। सूरज जी सवाल पूछिए।
गुरु जी प्रणाम।
हाँ, सदा सुखी रहे सूरज जी।
गुरु जी मेरे तीन सवाल है। मेरे बड़े लड़के का जन्मदिन है चार बारह सन दो हजार और दूसरे लड़के का जन्म है दस एक दो हजार नौ रात को बारह ग्यारह बारह बज के सैतालीस मिनट।
जी।
और मुझे मेरी अपनी डेट ऑफ बर्थ पता नहीं है। दो हजार उन्नीस से मेरा बिजनेस बिल्कुल ठप है, जीरो हो गया है। मशीनरी भी मुझे कबाड़े में बेचनी पड़ी। अब मैं क्या बिजनेस करूं?
तो बच्चों के बारे में क्या जानना चाहते हैं?
बच्चों के बारे में ये जानना चाहता हूँ, बड़े लड़के की सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी और छोटे लड़के का करियर कैसा रहेगा।
अच्छा, क्या कहूँ, इतने लोग सरकारी नौकरी के बारे में पूछते हैं और बार-बार मुझे ना जवाब देने में कितना बुरा लगता है, जिसकी कोई हद नहीं। जिनका लड़का पढ़ने लिखने में भी ठीक नहीं है, ऐसे लोग भी सरकारी नौकरी की बात करते हैं। देखिए सूरज जी, आपके पुत्र भाव का स्वामी बुध है और उससे आजीविका भाव का स्वामी बृहस्पति है, और आपका बेटा अब 23 साल का हो गया है। अब वो कोशिश भी करे, मेहनत भी करे, तब भी सरकारी नौकरी का योग नहीं बना हुआ है। सरकारी नौकरी के लिए, अगर सरकारी नौकरी पहली बात तो अब बची नहीं है, सारा प्राइवेटीकरण हो रहा है। दूसरी बात, अब सरकारी नौकरी बची है तो I S I P S की बची है, सेना और पुलिस की बची है, एसएससी की बची है। इन नौकरियों के लिए बड़ी प्रतिभा चाहिए और उसके लिए बचपन से बच्चों के अंदर वो अंकुर डालना पड़ता है कंपटीशन का। और दूसरा बच्चा तो अभी आपका छोटा है, 14 साल का है, उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन आप जो बेरोज़गार बैठे हुए हैं, आप अगर चाहें, आप संकल्प लें कि नहीं आज से मुझे कमाना है, तो आप रोज़ शिव मंदिर जा कर के जल दूध बेलपत्र शिव जी को चढ़ा करके और वहीं बैठ करके 108 बार ओम नमः शिवाय करिए। वहीं से आपके दिमाग में ये बात उत्पन्न होगी या वहीं कोई व्यक्ति ऐसा मिलेगा जो आपको बताएगा कि आपको क्या करना चाहिए और किस चीज़ से आप अपने परिवार का भरण पोषण कर सकते हैं। आप 40 दिन अगर लगातार शिव मंदिर जाएंगे और शिव मंदिर जाके जल दूध बेलपत्र चढ़ाएंगे तो वहीं भगवान शिव की कृपा से कोई ऐसा व्यक्ति आपसे टकराएगा जो आपका मार्गदर्शन करेगा और आप अपने परिवार के भरण पोषण की स्थिति में पुनः आ जाएंगे। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए इस बीच एक और KaalChakra दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं। सोनल है दिल्ली से। सोनल जी सवाल पूछिए।
नाम।
सोनल जी अगर आप तक आवाज पहुंच रही है तो सवाल पूछ सकते हैं आप।
हाँ पंडित जी नमस्कार।
हाँ नमस्कार।
मैं हाँ, मैं अपने पति के बारे में पूछना चाहती हूँ। पंडित जी उनकी जन्म तारीख है एक पाँच उन्नीस सौ नब्बे और रात को ग्यारह बज के पंद्रह मिनट का जन्म है और दिन मंगलवार। पंडित जी इन मेरे पति जी और छोटे उनके भाई है, उन दोनों में बिल्कुल भी नहीं बन रही है और मतलब मारम मारी होती है और उन्होंने पूरा मकान कब्जा जमा लिया है। तो इस परिस्थिति में पंडित जी हमें यहाँ रहना चाहिए, अभी हम जहाँ रह रहे हैं, या हमें कहीं और बाहर निकल के कहीं जाना चाहिए?
सोनल, देखो बेटा, ऐसा है कि आपने जो प्रश्न किया है, आपके पति भाव का स्वामी सूर्य है, उसे चतुर्थ भाव का स्वामी मंगल है। सूर्य मंगल की द्वितीय द्वादश स्थिति है। स्वाद और विवाद के चक्कर में पड़ने वाला कभी विकास नहीं कर पाता है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि विवाद जैसे भी समाप्त हो, विवाद को समाप्त करके आगे बढ़ने की दिशा में प्रयास करना चाहिए। ये ईंट पत्थर के घर हमें सुकून नहीं दे सकते, हमारी हवस को पूरा कर सकते हैं लेकिन हमें सुकून नहीं दे सकते। सुकून तो आदमी को झोपड़ी में भी मिल सकती है, शांति तो आदमी को झोपड़ी में भी मिल सकती है और महल में भी आदमी अशांत रह सकता है। इसलिए मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि विवाद जैसे भी समाप्त होने की प्रक्रिया हो उसे आपको अपनाना चाहिए और नित्य अपने पति से कहें कि वो हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ किया करें। इससे कलह की स्थिति, मारामारी की स्थिति बंद होगी, घर में सौहार्द का वातावरण निर्माण होगा। और मंगलवार को हनुमान मंदिर जा कर के पांच लड्डू बूंदी के और तुलसी के पत्ते हनुमान जी को चढ़ाना चाहिए और हनुमान जी के मूर्ति के सामने बैठ करके कम से कम दस बार हनुमान चालीसा का मंगलवार को पाठ करना चाहिए। ये उपाय अगर सात मंगलवार कर देंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि घर की कलह जो है वो समाप्त हो जाएगी। जय मां विंध्यवासिनी।
तो नाखूनों की बनावट से आखिर कैसे आप अपने और दूसरों के पर्सनालिटी और स्वभाव के बारे में जान सकते हैं, साथ ही नाखून की बनावट आपकी सेहत के हर राज को खोल सकती है। यही आज हम Pandit suresh Pandey जी से जान भी रहे हैं और वो बता भी रहे हैं। तो चलिए अब इसी चर्चा को हम आगे बढ़ा रहे हैं और अब पंडित जी से जानते हैं कि जिन लोगों के नाखून गोल या अंडाकार होते हैं, ऐसे लोग किस नेचर के होते हैं और इन्हें आने वाले भविष्य में किन बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। चलिए जानते हैं पंडित जी से। पंडित जी बताइए, गोल और अंडाकार नाखून।
देखिए, जिन लोगों के <clears throat> नाखून गोल या अंडाकार होते हैं, ऐसे लोग हर काम को अपने हिसाब से करते हैं। ऐसे लोग सामाजिक होते हैं और विवादों से दूर रहते हैं। इनका हंसमुख स्वभाव लोगों को आकर्षित करता है। हर किसी व्यक्ति से बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं, लेकिन इनकी लापरवाही की वजह से लोग इन पर भरोसा कम करते हैं। इन लोगों को पेट और खून से जुड़ी बीमारी हो सकती है।
इसलिए इन लोगों को अपने खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए। और एक बात जान लीजिए, किसी का भाग्योदय हुआ है कि नहीं, ये आपको अगर जानना है, या आपका भाग्योदय हुआ है कि नहीं, या कितने परसेंट आपका भाग्योदय हुआ है, ये अगर आपको जानना है तो आप अपना दाहिना हाथ, महिलाएं अपना बायां हाथ अपने सामने करें और नाखूनों को देखें। नाखून के निचले हिस्से में आप देखेंगे तो अर्धचंद्र बना हुआ होगा, आधा चांद बना हुआ होगा। अंगूठे में तो आपके निश्चित रूप से आधा चांद बना हुआ होगा, ये मेरी गारंटी है। लेकिन शेष उंगलियों में बना होगा कि नहीं ये मैं नहीं कह सकता। जितनी उंगलियों में चांद बना हो उतना 20% आपका भाग्योदय है। जैसे अगर तीन उंगलियों में आधा चंद्रमा आपको दिखाई दे रहा है तो आपका भाग्योदय 60% हुआ है। और अगर पांचों उंगलियों में आपके अर्धचंद्र बना हुआ है तो आपका भाग्योदय 100% हुआ है। और यदि सिर्फ अंगूठे में आपका चांद बना हुआ है और शेष उंगलियों में नहीं बना हुआ है तो इसका मतलब कि अभी आपका भाग्योदय नहीं हुआ है। ये अर्धचंद्र जो है ये भाग्य को भी बताते हैं। ये नाखून के निचले हिस्से में बने होते हैं। इन्हें आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाग्योदय हुआ है कि नहीं हुआ है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब अपने इस सेगमेंट की शुरुआत करते हुए पंडित जी से जल्दी से जानते हैं 12 राशि वालों को अपना गुड लक बढ़ाने के लिए हर रोज कौन से इत्र का इस्तेमाल करना चाहिए। पंडित जी बताइए, गुड लक बढ़ाने के लिए कौन से इत्र का इस्तेमाल करें ये 12 राशियां?
त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, सुगंधी जो है ये पुष्टि को बढ़ाती है, ऐसा हमारे वेद की ऋचाएं कहती हैं, वेद के मंत्र कहते हैं। मेष राशि वाले मोंगरे की खुशबू का इस्तेमाल करें तो भाग्य चमक जाएगा। वृषभ राशि वाले चमेली का इस्तेमाल करें तो किस्मत में चार चांद लग जाएगी। मिथुन राशि वाले लेवेंडर का इत्र लगाएं तो आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। कर्क राशि के जातक केवड़े या गुलाब के इत्र का प्रयोग करें तो मन शांत रहेगा। सिंह राशि के जातक रात की रानी के इत्र का इस्तेमाल करें तो इनके निर्णय सही होंगे। कन्या राशि के जातक बादाम की खुशबू वाला इत्र लगाएं तो स्वस्थ रहेंगे।
तुला राशि के जातक चमेली के इत्र का प्रयोग करें तो निसंदेह इनकी यात्रा सफल होगी। वृश्चिक राशि के जातक कनेर की खुशबू वाला इत्र लगाएं तो निश्चित रूप से इन्हें शारीरिक कष्ट से मुक्ति मिलेगी। धनु राशि के जातक हजारे या चंदन के इत्र का इस्तेमाल करें तो इन्हें शत्रु पीड़ा से निजात मिलेगी। मकर राशि के जातक चंपा के फूल वाला इत्र लगाएं तो निश्चित रूप से इनके, इनको परिवार का, कुटुंब का भरपूर सहयोग मिलेगा। कुंभ राशि वाले गुलाब का इत्र इस्तेमाल करें तो इन्हें समाज में सम्मान मिलेगा। और मीन राशि वाले कस्तूरी का इत्र लगाएं तो निश्चित रूप से इनका बुढ़ापा सुखमय व्यतीत होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए पंडित जी, हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।